I love you, बोलना बहुत बड़ी चीज़ नहीं होते, ऐसे बहुत सारे रिष्टे आपको दिख जाते हैं, जहां पर एक लड़की अपने बाइफ्रेंट से I love you, I love you बोल रही है लेकिन प्यार नहीं करते हैं, तो कैसे पहचान करें ऐसे लड़की की, जो I love you बोल तो रही है, प्या किसी के साथ एक रिष्टे में है, और आपकी girlfriend है, और वो हर वक्त आपको बताती है कि वो आपके साथ प्यार में है, आपको प्यार दिखाती है, लेकिन आप confused है कि सच में प्यार है भी या नहीं, तो आप उसके अंदर एक चीज़ देखी, सबसे पहले न, आप महसूस कर प किती होगी, मिन्टू से अगर आपको कोई प्राब्लम पढ़ गई है, आपको उसकी ज़रुत है, तो उसको फिक्र नहीं होगी आपकी, अगर आपको बुखार आ गया है, आप बीमार है, तो आप देखेंगे इसको कोई फरक नहीं पढ़ रहा है, वो एक बार आप से कि मेरी तबित खराब है, तब उसको याद आएगा, वो भूल जाएगी कि उसको वाइफी बीमार है, उसको कोई तकलीफ है या फिक घर में कोई तकलीफ है, उसको याद नहीं रहेगा, ये बहुत बड़ी निशानी है कि वो आई लव यू सरिफ बोलती है, करती नहीं है आ ये चीज़ वो तुरंद भूल जाती है, क्यों कि यहाँ पर प्यार नहीं है, दिल का अटेश्मेंट नहीं है, दूसरी चीज़ आप महसूस करेंगे, कि आप उसके साथ में होते हैं तो आपको ये फील ही नहीं होता कि वो आपके साथ में है, आपके साथ होकर भी वो आपक यह चीजी होती है, लेकिन इसके बावजूद, जब हम किसी के साथ में होते हैं, तो हमारा इन्वाल्मेंट उस इनसान के साथ में भी इक्वली होता है, अगर यही चीज आपकी गर्फरेंड भी गरती है, कि वो रील भी बना रही है, फोटो कीचे यह, वीडियो बना रही है, आपके साथ में कर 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 रही है, कि आप साथ में हो और यह चीज आप नोटिस कर पाते हैं इससे फुलाने नहीं करते हैं कि अपको अपर ध्यान अनहीं दिते है और शुलान भी गूंती है 小 fool वह अपकी अन्देखा करते हैं इत मेंस वह आपको प्यार हो नहीं करते क्ते। अगर आपी girlfriend वो है जिसका कुछ time पहले ही break up हुआ है और break up के कुछ महीनों में ही वो आपके साथ contact में आ गए है mean उसे 2-3 महीने पहले ही उसका break up हुआ और फिर आपसे connect हो गई आपके साथ एक रिष्टे में जुड़ गई है तो इसका मतलब ये बहुत clear है कि वो आपको प्यार नहीं करती है इस condition में जो लड़की आपसे जुड़ी है वो आपसे प्यार के वज़े से नहीं जुड़ी है उस इंसान को भूलना चाहती है अपने पहले प्यार के वज़े से बहुत ज़्यादा दुखी है इस वज़े से वो आपसे जुड़ गई है एक डहती हुए दिवार किसी ना किसी का सपोर्ट चाहती है तब ही वो रुप सकती है अब इसका जो ब्रेक अप हुआ इससे वो अंदर से बहुत ज़्यादा टूट गई थी बहुत ज़्यादा ब्रेक हो गई थी ऐसे में गिरते हुए दिवार को तूटे हुए दिल को आपका सहारा मिलके है, support मिलके है और यह आप पर dependent हो गई और उसी emotions में आके उस दुख के emotion में इसको ऐसा लगा कि भी आपसे प्यार करती है कि आपसे बात करके इसको सुकून महसूस होता है अच्छा महसूस होता है, बुरा वक्त गुजर गया आपसे बात करते हैं तो इसको बहुत अच्छा लगा है और यह अच्छली आपको दिल से महबत करने लगी है बट यह प्यार टिकने वारा नहीं है जैसे ही एक दो महीनों में यह स्टेबल हो जाएगी, ठीक हो जाएगी, यह समल जाएगी वैसे ही इसको फिर आप से दूर जाने का मन होगा क्योंकि उसका प्यार है यह उसी इंसान से जुड़ा हुआ है जिसके साथ ब्रेक अप हुआ है वो ब्रेक अप चाहे उस लड़के नहीं क्यों न किया हो उस लड़के ने दोका दिया हो, उस लड़के ने चीट किया हो, वो बुरा लड़का है उसके बाद भी इसका दिर उसी को चाहेगा क्योंकि अगर यह उसको भूल कर आपके पास में आती ना तो यह प्यार आपको करते है। यह उसको भूल कर आपके पास नहीं आई है। यह उसके दुख में ही थी ज़ो आपके जूड़ी थी। means to say उसके दुख के वज़े से जूड़ गई है आपसे। जैसे ही उसका दुख कम होगा, वैसे ही आपकी जो नीड है, वो गम हो जाएगी, उसकी जिंडगी में और ये स्टेवर हो जाएगी फिर आपसे भी कट आफ कर देगी तो यह जो प्यार है, वो प्यार नहीं है, तीन महीले में कोई इंसान अपने बाइफर्ण को नहीं भूल जाता है, वो गम बनाता है, वो शोग बनाता है, तो इतना जल्दी आपका जुणना दिखाता है, कि वो प्यार के वए से नहीं चुरी है, तो इसमें वो आपको प्यार अगले चीज आप देखेंगे, अगर आपकी गर्फरेंड वो है, जिसके उपर आपका कोई क्रेज नहीं है, आप से मिलने का उसको कोई क्रेज नहीं है, कभी कुछ ने कपड़े पहन के आपको दिखाने का क्रेज नहीं है, आप कभी गिफ्ट देते हो तो उसका मन नहीं होता भॉइफेंट ने घिफ्ट दिया है, चलो पहल की उसको दिखाऊ-ूदही मैं कैसी लग ने ही ह। यह कोई क्रेज um..ुदी क्रेज नहीं का क्रेजी नहीं है आपको लिखा、 handled it ,This amount's more. यह is? देखियेए प्यार पुराना हो कोई बात कि रहता है यह रहता है कि आप में बाइफिर्ण को दिखाना है आप में नई ड्रस पहनी है वाओ कितनी खुबसाद अगर बाइफिर्ण देख लिए वो फीर आती है यह तब ही आती है जब आप किसी को प्यार करते है बट अगर आपकी गर्फिर्ण वो है जिसको फर्क ही नहीं पड़ता है इसके ल यह प्यार बात है और यह एमोशन तभ ही नहीं करके आते हैं जब आप किसी से बहुत दा कनेक्टिड होते हैं वो आपसे इतना कनेक्ट है ही नहीं इसलिए उसको फर्म नहीं पड़ता क्या आप उसको देखो या नहीं देखो आपकी नजर उस पर पड़े या नहीं पड़ इस चीज को लेका, आपके गिफ्ट उसके लिए ज्यादा एवैल्यू नहीं करते हैं, वो उस लेती है, एक स्माइल पास करती है, थैंके बोलती है, जो खुशी होनी चाहिए ना, वो नहीं आपको देती है, तो मान लीजिए वो आपको प्यार नहीं करते हैं, ऐसे में आप य एक गिफ्ट वही एकसाइटमेंट देता है, जो पहला गिफ्ट दे रहा था, गिफ्ट के एकसाइटमेंट हमेशा एक्वली रहती है, और अगर आपके प्यार में वो एकसाइटमेंट नहीं है, आपकी गर्फर्ण में वो एकसाइटमेंट नहीं है, तो ये बहुत क्लियर स कि उसके दिल में आपका वो इस पेशल प्लेस नहीं है कि गिफ्ट भी मैटर करते हैं कि देने वाला कॉन है कोई इस पेशल इंसान हमें जब गिफ्ट देता है उसके बहुत वैल्यू होती है कोई आम इंसान देता है उसकी ज्यादा वैल्यू नहीं होती है अगर आपका गिफ्ट उसको एकसाइट नहीं कर रहा रहा, उसको खुशी नहीं दे पा रहा, उसको अच्छा फिल नहीं करवा पा रहा, मिन्ट उसे आप भी कोई जगह नहीं है, वो बस रिश्टे में बन चुकी है, इसके साथ एक और चीज़ देखेंगे कि आप उसकी प्र अपने आपको देगे, कभी-कभी ऐसा करना चलता है, बट अगर आपकी गर्फेंट हमेशा यही काम करती है, आपके कोई इमपर्टस है ही नहीं, आपको प्रियरृटि देती ही नहीं, उसे जो करना है उसे वही करना है, आपके लिए उसकी जीरो एफर्ट है, तो माल लीज कि आप लोग का अच्छे से घूमना फिरना है, मिलना जुनना है, सब कुछ है ऐसे में कभी-कभी दोस्तों से मिलना होता है, एक बार दोस्त कहा है कि चलिया मुवी देखते हैं और आपने भी प्लैन मना लिया तो ऐसे में आपको सेकेंडरी टीट कर देगी संझा देगी कि यार हम लोग तो हमेशे ही जाते रहते हैं आज इस बार मेरा मन दोस्तों के साथ में, यह नॉमल चीज है बट अगर आप वो है कि आपसे कभी भी मिलती हो, जो रड़की आपसे मिल ही नहीं पाती है उसकी प्रियरिटी सिर्फ और स्रिफ आपके साथ मिलना, आपके साथ टाइम स्पेंड करना होना चाहिए ना कि दोस्तों के साथ आपको प्रियरिटी मिलना जरूरी है और ऐसे बहुत सारी छुटी-छुटी चीज़े हैं जिसमें आप महसूस करेंगे कि जहां उसे आपको इंपर्टन देना चाहिए, वेल्यू देना चाहिए, तरजी देना चाहिए, वो नहीं दे रही है वो किसी और को दे रही है, अपने आपको दे रही है, फैमली को दे रही है, बड़ आपकी को वेल्यू नहीं है वो चीज़े आप महसूस करेंगे हैं हर चोटी बड़ी चीजबर, यह चीज़े होती है कि आप भाब जाते हो, हना तो यह चीज़े होंगी होंगी आपके रिष्टे में अगर वो प्यार नहीं करते होंगी और यह प्यार ना करने का एक साहिन है, साथी साथ जैसे कि मैंने कहा इस पूरे रिष्टे में जो आपका रिष्टा चल रहा है ऐसे बहुत सारी चीजे होंगी जो आप एक्स्प्लेइन नहीं कर पाओगी किसी को बट महसूस करते होंगी हर छोटी बड़े चीज पर आज जा कर और कभी ना कभी आप उसके तरफ से उस प्यार महसूस ही नहीं करते होंगी आपको हर एक चीज पर ऐसकता होगा कि यार ये काम कर सकती थी मेरे लिए इसने नहीं किया ये वो काम मेरे लिए कर सकती थी नहीं किया ये इस समय हाँ बोल सकती थी नहीं किया जितना प्यार आप उसके लिए महसूस करते हो अपने दिल में आप उसके दिल में अपने लिए महसूस नहीं कर पा होगी और ये चीज़े फीर होने वाली है बस आपके अंदर महसूस होगा एक विनो एक सुछ बहेगी क्यार वह बात नहीं है यह मेरे लिए नहीं करती कुछ पर यह प्यारी नहीं करती यह लव्य थो बोलती है लेकिन यह लव्यू मेने दिल तक नहीं पौशता यह अगर आप ऐसा महसूश करते हैं तो कोई नग बात जरूर होगी कि उसका I love you उसका मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ, इस शब्द का इंपक्ट आपके दिल तक नहीं पहुसता, उसके आइड़ बी कहने से आपका दिल नहीं जड़कता, तो कोई गैप है, फीलिंग में कहीं कमी है, कुछ न कुछ गरबढ है, और ये वही गरबढ है कि वह आपको नहीं करते हैं, अगर ये सब चीज़े चल रही हैं, तो मान लीजिए, आपी गरफिर्ट का आफे हद तक चांसिस हैं, कि वह आपके साथ प्यार में नहीं है, किसी मजबूरी में ये ना चाहकर भी बंद चुकी है आपके साथ, जिस रिष्टे को खतम नहीं करना चाहती है, ये प्यार का रिष्टा नहीं है, क्या आप ऐसा महसूस करते हैं अपने रिष्टे में, अगर हाँ, तो कमेंट बोक्स में बताईए का, और अगर इसके रिगार्डिंग आपको मुझसे से चाहिए, वन तो नीचे दिएगा, अबर सब नमर पर अपनी कॉल बुक कर सकते हैं